Hello everyone, I am Akash Gaur and welcome back to your Indian Medical Lectures. आज हम लोग जिस चीज़ के बारे में बात करने वाले हैं वो है topics antigen and antibody reaction. Antigen and antibody reaction क्या होती है, किस टाइप से फंक्शंस करती है, ये सब चीज़ें हम लोग इसमें डिस्कस करेंगे। तो let's start today's topic. So antigen antibody reaction. So what is antigen antibody reaction क्या होती है ये हम लोग देखेंगे। मैं पहले हिंदी में एक्सप्लेन करूंगा, देन इंग्लिश में आपको, मतलब हिंदी और इंग्लिश दोनों में आपको मैं एक्सप्लेन करता रहूँगा, ठीक है। यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं, सबसे पहले देखेंगे Antigen-Antibody Reaction की डेफिनेशन, मतलब Antigen-Antibody Reaction की क्या परिभाषा होती है। तो आइए देखते हैं, antigen and antibody reaction is a special type of process when antigen enter into a body. देखिए, समझने की कोशिश कीजिए। Antigen and antibody reaction is a special process. Simple चीज़ है, Antigen and antibody reaction एक स्पेशल टाइप की प्रोसेस होती है। When, when का मतलब होता है जब, antigen enter into a body, जब भी कोई antigen, antigen देखो कुछ नहीं है, antigen क्या है, antigen is a foreign particle. Foreign particles का मतलब होता है कि जो कि बाहर से हमारी बॉडी के अंदर आके हमारे शरीर को नुकसान करे, उसे हम एंटीजन्स कहते हैं। क्लियर? तो जो antigen होता है इंटर इनटू अ बॉडी, जब भी कोई antigen हमारी बॉडी के अंदर इंटर करता है और प्रोड्यूस करता है इट्स specific और करस्पॉन्डिंग Antibody. इसका मतलब क्या, सिंपल चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ। यहाँ पे आप लोग देखिए, जैसे कि आपको मैं स्टार शेप में एक कोई antigen बनाता हूँ, ये antigen है, जैसे ही ये इंटर करेगा हमारी ह्यूमन बॉडी के अंदर, तो हमारी बॉडी के अंदर होती है वाई शेप की Antibody, जिसे हम बोलते हैं बेटा इम्यूनोग्लोबुलिन्स। इसको प्रोड्यूस करता है और ये specific होती है। Specific का मतलब ये है, जैसे कि अगर यहाँ पे देखा जाए ये टीबी का बैक्टीरिया है, मीन्स ट्यूबरक्लोसिस बैक्टीरिया है, तो ये ट्यूबरक्लोसिस की ही Antibody को प्रोड्यूस करेगा। ऐसा नहीं होता है कि ट्यूबरक्लोसिस का बैक्टीरिया आया और साल्मोनेला की Antibody को प्रोड्यूस कर रहा, नहीं, क्योंकि ट्यूबरक्लोसिस के लिए फिक्स Antibody है, साल्मोनेला के लिए फिक्स Antibody है। तो इसका मतलब ये है कि अलग-अलग antigen के लिए अलग-अलग Antibody होती है। क्लियर है? यहाँ पे आपको इतनी चीज़ समझ में आई। आप देखो फिर से मैं इसको रिपीट करता हूँ, ठीक है। तो ये चीज़ आपको समझ में आई, Antigen-Antibody Reaction क्या होती है। डबल से मैं रिपीट करता हूँ, antigen antibody reaction special type of process होती है when antigen enter into body. जब भी कोई antigen हमारे शरीर के अंदर इंटू करता, इंटर करता है तो प्रोड्यूस करता है इट्स करस्पॉन्डिंग Antibody. करस्पॉन्डिंग का मतलब होता है उसके fix antibody, inside of body मतलब बॉडी के अंदर, एंड बाइंड विद that, उसके साथ बाइंड करता है ये। This process is called antigen and antibody reaction. एक इस, इसको ऐसे भी पढ़ सकते हैं हम लोग, when antigen bind with antibody in an observable manner and optimum temperature and optimum pH। बोलने का मतलब यह है मेरा कि जब भी कोई antigen antibody से जुड़ेगा तब उसके लिए मैनर होना चाहिए, मतलब ऑप्टिमम टेम्परेचर। ऐसा नहीं है कि आप 100 डिग्री टेम्परेचर को Antigen Antibody की रिएक्शन करवाओगे, नहीं, उसका टेम्परेचर फिक्स होता है कि वह हमेशा 37 डिग्री सेंटीग्रेड पर ही रिएक्शन करती है। मीन्स जो जो हमारा बॉडी टेम्परेचर होता है, हमको पता होता है कि हमारा बॉडी टेम्परेचर 37 डिग्री सेंटीग्रेड है, तो यह हमेशा 37 डिग्री सेंटीग्रेड पर ही बाइंड करती है। ऑप्टिमम टेम्परेचर फिक्स पीएच होता है हमारी बॉडी का, डेफिनेटली भाई पीएच फिक्स होना चाहिए। Antigen Antibody हमेशा आपस में जब जुड़ती है ना तो उसकी कुछ रिक्वायरमेंट होती है, ऐसे समझ लो। एक टेम्परेचर फिक्स होना चाहिए, उसका पीएच प्रॉपर मिलना चाहिए। Processing is called antigen antibody reaction. Hindi में समझ लेते हैं हम इसको। Antigen एंड Antibody Reaction एक विशिष्ट प्रकार की प्रक्रिया होती है, हमको पता है एक विशेष प्रकार की प्रक्रिया ही है वो, जिसके अंतर्गत कोई भी antigen जब किसी Antibody के साथ आकर जुड़ता है तो उस प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं, Antigen Antibody Reaction कहते हैं। हाँ डेफिनेटली जब भी कोई antigen आएगा, सिंपल बात समझ लो आप तो, जब भी कोई antigen आपकी बॉडी के अंदर आया, antigen एक फॉरेन पार्टिकल है जो कि बाहर से आएगा, Antibody अंदर होगी, तो इन दोनों की लड़ाई होने की प्रोसेस को हम कहेंगे Antigen Antibody Reaction. क्लियर? हम आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट स्लाइड में। अब देखो ये बोल रहा है in an antigen and antibody reaction occurs special type of interaction. क्या होता है इनके बीच में एक अकर्स मतलब कि होना, इंटरेक्शन होता है। इंटरेक्शन का मतलब क्या है? इंटरेक्शन का मतलब होता है जुड़ना, बाइंड होना, जाना, उसके पास इंटरेक्ट होना, अटैच होना, ये बहुत सारे उसके सिमिलर वर्ड हो सकते हैं। तो इंटरेक्शन का मतलब होता है जुड़ना, जाके जुड़ना, antigen का Antibody के साथ जुड़ना। उसके बीच में जो इंटरेक्शन होता है ना, वो होता है epitope और पैराटॉप्स। देखो नए वर्ड आ गए हैं, ज़्यादा घबराने वाली बात नहीं है। Epitopes और पैराटॉप्स का क्या मतलब होता है, सिंपल चीज़ समझाता हूँ। देखो epitopes का मतलब होता है, epitopes is a special parts of antigen. Antigen वो पार्टिकल जो कि बाहर से आपकी बॉडी के अंदर आके आता है, मतलब तो antigen का एक ऐसा भाग, मतलब हमारी बॉडी में मैं बोलूँगा मेरा सर है, मेरे पैर है, मेरे हाथ है, तो हमारी बॉडी के ये पार्ट है। इसी प्रकार से जो antigen है ना बेटा, antigen का एक पार्ट्स होता है, जिस पार्ट को मैं बोलूँगा epitope, यही epitope जाके Antibody से जुड़ेगा। देखो समझ लेते हैं, epitope is a special part of antigen, it help and antigen to bind with the antibody, antibody के साथ जुड़ने में मदद करता है, हेल्प करता है। देखो एंटी आ, क्या होता है मैं आपको बताता हूँ। देखो ये यहाँ पे Antibody, एक साइड पे आपको Antibody दी गई है और यहाँ पे आपको ये है antigen. तो antigen का ये वाला भाग, ये नीचे वाला जो भाग दिख रहा है ये पूरा एक antigen है, इसके नीचे वाले भाग को मैंने बोला है epitopes, ठीक है। अब ये पैराटॉप्स क्या होता है देख लेते चलो। ये देखो paratopes is a special part of antibody. Epitope जो है वो antigen का पार्ट है और पैराटॉप्स जो है वो Antibody का पार्ट है। क्लियर?
तो epitopes और पैराटोप्स में कभी कंफ्यूजन मत होना। अगर बात करें epitopes की, epitopes जो होता है antigen का पार्ट होता है। क्या करता है ये, Antibody के साथ वो वाला भाग आके जुड़ जाता है, सिंपल बात है, ठीक है। पैराटोप्स क्या होता है, पैराटोप्स Antibody का भाग होता है। It help antibody to binding, antibody की मदद करता है बाइंडिंग में। देख लो डायग्राम में आपको क्लियर दिखाई दे रहा है यहाँ पे, ये जो पार्ट है बेटा ये antigen है हमारा, ये हमारी वाई शेप की Antibody है। तो ये Antibody का ये वाला पार्ट है ना, ये वाला जहां पे आके antigen जुड़ रहा है, इस भाग को मैंने पैराटोप बोला। पैराटोप Antibody का पार्ट है और epitopes जो होता है antigen का पार्ट होता है। क्लियर? तो फिर से बता देता हूं, epitope है, epitopes हमारा antigen का पार्ट होता है, भाग है उसके शरीर का। पैराटोप्स हमारी Antibody के शरीर का भाग है। antigen से Antibody आके बाइंड हो रहे हैं और इस रिएक्शन को हम सिंपल बोल रहे हैं antigen and antibody reaction. चलो नेक्स्ट स्लाइड पे बढ़ते हैं हम लोग। Types of antigen and antibody reaction. वैसे तो बहुत सारे टाइप के Antigen Antibody Reaction होगी, बट मैं आपको कुछ एक्सप्लेन इस वीडियो में करूंगा। इसके बाद one by one next video में आपको और भी चीज़ें मिल जाएगी। तो डिस्कस करते हैं सबसे पहले Antigen Antibody Reaction. सबसे पहली आती है प्रेसिपिटेशन रिएक्शन। फिर से रिपीट कर रहा हूँ, types of antigen antibody reaction का प्रेसिपिटेशन सबसे नंबर वन पे हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। जो प्रेसिपिटेशन होती है ना बेटा, कैसे होती है प्रेसिपिटेशन ये हम लोग समझते हैं। देखिए थोड़ा सा ऐसा मत समझना यहाँ पे इंग्लिश में लिखा हुआ है, बहुत कॉम्प्लिकेटेड है, आप थोड़ा सा इस चीज़ के ऊपर समझने की कोशिश कीजिएगा, मेरे वर्ड्स पे थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, मैं पूरा हिंदी में ही आपको एक्सप्लेन करूंगा, ठीक है। Precipitation is a special type of reaction. Simple बात है, प्रेसिपिटेशन एक स्पेशल टाइप की रिएक्शन होती है, हाँ, इन विच सोल्यूबल antigen, याद रखना मैं जो वर्ड बोल रहा हूँ सोल्यूबल antigen, क्योंकि आगे मैं कुछ और वर्ड यूज करूंगा दूसरी रिएक्शन में। सोल्यूबल antigen का मतलब होता है घुले हुए, मतलब मिक्स हुए सॉल्यूशन में। सोल्यूबल antigen रिएक्ट, रिएक्ट मतलब क्रिया करना, with corresponding antibody. Corresponding antibody का वही मतलब, मतलब कोई भी antigen आया उसके अगेंस्ट में फिक्स Antibody उसकी बनेगी। Antibody देखो फिर से रिपीट करता हूं, precipitation is a special type, एक विशेष प्रकार की प्रक्रिया होती है जिसमें सोल्यूबल antigen रिएक्ट करते हैं, आकर जुड़ते हैं करस्पॉन्डिंग Antibody से, इन एन, वही बात आ गई, ऑब्जर्वेबल मैनर, ऑप्टिमम टेम्परेचर, एक मैनर होता है, सीक्वेंस होता है जिसमें उसका टेम्परेचर आप ठीक रखो, उसको पीएच प्रॉपर मिले, ठीक है। The reaction can be visualise as flocculation. अब ये इस चीज़ समझो कि फ्लोक्यूलेशन क्या है। कभी-कभी बच्चे बहुत कंफ्यूज हो जाते हैं, यार प्रेसिपिटेशन क्या है, फ्लोक्यूलेशन क्या है, कुछ नहीं है। प्रेसिपिटेशन रिएक्शन का नाम है, उसके अंदर जो प्रोसेस हो रही है that is known as flocculation. समझाता हूं, एक स्लाइड आपने कांच की स्लाइड लिया है, यहाँ पे आप क्या करोगे, यहाँ पे सिंपल बात है, इसमें आपने डाल दिया सीरम, पेशेंट की सीरम, ब्लड का सीरम हम लोग डालते हैं। सीरम के बाद हमने इसमें डाल दिया antigen. जब antigen बेटा डालेंगे ना, मिक्स करेंगे तो antigen antibody की होगी रिएक्शन, और उस रिएक्शन को हम क्या कह रहे हैं, प्रेसिपिटेशन। और वो क्या बना रही है, Flocul. Flocul का मतलब ऐसा दाने दाने जैसा आपको दिखने लगेगा। आप लोग I hope कि आपको डायग्राम में यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा। यहाँ पे ऐसा फ्लोक्यूलेशन फट जाएगा, जैसे मिल्क नहीं फटता, दूध जैसे फट जाता है, उसे बोलते हैं फ्लोक्यूलेशन रिएक्शन। इसका इंपॉर्टेंट एग्जाम में आर ए फैक्टर, ठीक है, आर ए फैक्टर अपन इसलिए लगा सकते हैं। C R P, C R P होता है एक सी रिएक्टेड प्रोटीन का नाम है, ये टेस्ट लगा सकते हैं। ये एक प्रोसेस, एक रिएक्शन होती है जिसके थ्रू अपन लोग इसमें ये चीज़ें देख सकते हैं, ठीक है। प्रेसिपिटेशन रिएक्शन, प्रेसिपिटेशन रिएक्शन फिर से रिपीट कर देता हूँ, एक विशेष प्रकार की प्रक्रिया होती है जिसमें सोल्यूबल antigen, सोल्यूबल का मतलब याद रखना हमेशा, सोल्यूबल पे मैं इसलिए जोर दे रहा हूं क्योंकि आगे कुछ और वर्ड मिलेगा। सोल्यूबल antigen रिएक्ट करता है उसकी antibody के साथ में और Flocul बनाता है। फ्लोक्यूल्स का मतलब I hope कि आपको क्लियर हो गया होगा। फ्लोक्यूल्स मतलब क्या होता है, मिल्क जैसा, दूध जैसा फट जाता है, ऐसा रिएक्शन हमें स्लाइड में देखने को मिलेगा। आगे देखते हैं फ्लोक्यूलेशन। फ्लोक्यूलेशन मतलब is a example of precipitation. Flocculation एक एग्जाम्पल है प्रेसिपिटेशन रिएक्शन का, which is use to detect many test at VDRL. VDRL venereal disease research laboratory full form होता है, वीडीआरएल टेस्ट लगा सकते हैं। आरए फैक्टर अभी थोड़ी देर पहले बताया, सीआरपी मैंने आपको बताया, ये सब अपन लगा सकते हैं काई के थ्रू, प्रेसिपिटेशन रिएक्शन करवा के देख सकते हैं, जिसे फ्लोक्यूल्स कहते हैं, ठीक है। आइए प्रोसीजर समझते हैं इसका। एक पॉइंट और लिखा हुआ है, this reaction can be done by slide method as well as tube method. Slide method से भी लगा सकते हैं, स्लाइड मेथड जो कि बेटा अभी आपको मैंने डायग्राम बना के दिखाया था। आइए देखते हैं कैसे करते हैं। सबसे पहले हम लोग समझेंगे इसका प्रेसिपिटेशन रिएक्शन का प्रिंसिपल, क्या सिद्धांत होता है, किस सिद्धांत पे वर्क करता है। देखना, when soluble antigen bind with corresponding antibody, जब भी सोल्यूबल antigen करस्पॉन्डिंग antibody से जुड़ेगा then it form antigen antibody complex. हाँ डेफिनेटली antigen antibody कॉम्प्लेक्स का मतलब क्या होता है, कुछ नहीं, ये आई antibody, ये आया antigen, ये आके जुड़ गया, ये बन गया कॉम्प्लेक्स, इसे बोलेंगे antigen antibody कॉम्प्लेक्स। क्लियर है, ये आके जुड़ेगा। उसके बाद मैं आपको बताता हूं यहाँ पे antigen antibody कॉम्प्लेक्स बनेगा, करस्पॉन्डिंग antibody के साथ जुड़ेगा। This antigen antibody complex can be visibilize floccules. Floccules वही फ्लोक्यूलेशन जो अभी बताया फट जाएगा, ये प्रिंसिपल है इसका, ठीक है। जब भी कोई, हिंदी में एक्सप्लेन कर देता हूँ, जब भी कोई सोल्यूबल antigen, जब भी कोई सोल्यूबल antigen आके किसी antibody के साथ जुड़ता है ऑब्जर्वेबल मैनर ऑप्टिमम टेम्परेचर पे, तब antibody antigen antibody antigen और antibody के जुड़ने को antigen antibody कॉम्प्लेक्स कहते हैं, वो बनता है। और इस रिएक्शन में antigen antibody कॉम्प्लेक्स देख सकते हैं विजिबलाइज होती है Flocul की तरह।
आइए इसका प्रोसीजर समझ लेते हैं, किस प्रकार से इसका प्रोसीजर करेंगे। देखिए, take one clean and dry slide and add antigen. ठीक है, अपन लोग लेते भी जाते हैं। यहाँ पे ये बोल रहा है कि यहाँ पे एक कांच की स्लाइड लीजिए, इस पे antigen को ऐड कीजिए। ठीक है, फिर से रिपीट करता हूँ आपको, take clean and dry slide, antigen ले लेते हैं स्लाइड के ऊपर। Now add a one drop of patient serum which is contain antibody. देखो मैंने antigen लिया, अब ये देखो यहाँ पे हो सकता है ये डॉट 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 जो है आपको गोल गोल मैंने बना देता हूँ, antigen है। अब क्या बोल रहा है नेक्स्ट लाइन में ये, now add one drop of patient की सीरम। देखो पेशेंट बॉडी की सीरम निकालेंगे, पेशेंट का ही टेस्ट करना है। उस सीरम में हमको क्या देखना है, Antibody है या नहीं है। उस Antibody को मैं इसमें ऐड करूंगा। ठीक है, अब मैंने ये Antibody को ऐड किया, मतलब पेशेंट के सीरम वाई शेप की। अगर Antibody है तो फ्लोक्यूलेशन होगा, अगर Antibody नहीं है तो कोई रिएक्शन नहीं होगी, मतलब वो वाइट वाइट सैंपल रहेगा, बिल्कुल भी उसके अंदर कोई Flocul नहीं बनेंगे। अगर फट गया, दूध जैसा मिल्क जैसा फटाफटा हमें दिखाई देगा, मीन्स हम कह सकते हैं फ्लोक्यूलेशन की क्रिया हुई है, मतलब टेस्ट पॉजिटिव है। अगर ये आर ए फैक्टर लगा रहे तो आर ए फैक्टर बाकी। When this reaction, when this mixture mix well that contain antibody bind with antigen, it is called antigen antibody complex. Keep this slide 1 minute and see the reaction. एक मिनट के लिए स्लाइड को रखेंगे, फिर हम इसकी रिएक्शन को देख सकते हैं। I hope कि ये चीज़ आपको क्लियर हुई होगी। हम लोग नेक्स्ट चीज़ पे बढ़ते हैं, इसकी नेक्स्ट रिएक्शन पे बढ़ते हैं हम लोग। अब देखो नेक्स्ट रिएक्शन आती है एग्लूटिनेशन। अब प्रेसिपिटेशन और एग्लूटिनेशन में बिल्कुल माइनर अंतर है। देखो agglutination is a special type of process in which particulate, मैंने क्या बोला था प्रेसिपिटेशन में सोल्यूबल antigen, पर इसमें कौन सा है बेटा पर्टिकुलेट। पर्टिकुलेट मतलब फिक्स सारे antigen combined with specific antibody in an observable manner. देखो ऑब्जर्वेबल मैनर और टेम्परेचर तो रिएक्शन के लिए चाहिए ही चाहिए, पर इसमें क्या अंतर है। This reaction can be visualised by the clumping formation is known as agglutination. Agglutination का मतलब मतलब होता है क्लम्पिंग। क्लम्पिंग का क्या मतलब हुआ, थोड़ा सा डायग्राम में आगे भी बताऊंगा, फिर से यहाँ पे भी बता दूंगा। ये स्लाइड लिया, इस पे मैंने थोड़ा सा सैंपल लिया, यहाँ पे जब रिएजेंट डालूंगा तो ऐसे क्लम्पिंग बनेगी। क्लम्पिंग का मतलब ऐसे जुड़ जाएगा, ठीक है, ऐसे बहुत सारा आपको थक्के दिखाई देंगे, क्लम्प जैसा दिखाई देगा। क्लम्पिंग मतलब जब बहुत सारी चीज़ें, क्लम्प का मतलब आप ऐसे समझ लो, एक पानी के अंदर आप क्या करो, ऑयल जब डालते हो, आ, आपकी दैनिक लाइफ में आपने किया होगा, जब पानी एक फ्रेश पानी का रखा हुआ बर्तन, उसमें हम लोग कुछ ऑयल अगर ऐड करेंगे तो ऑयल कैसे तैरने लगता है ऊपर, क्लम्प क्लम्प जैसा दिखाई देता है। इसी टाइप से हमें इस रिएक्शन में भी क्लम्पिंग दिखाई देगी, इसे बोलते हैं एग्लूटिनेशन रिएक्शन। फिर से रिपीट कर देता हूँ, एग्लूटिनेशन एक स्पेशल टाइप की प्रोसेस होती है जिसमें पर्टिकुलेट मतलब सारे antigen कंबाइंड होते हैं उसके Antibody के साथ ऑब्जर्वेबल मैनर ऑप्टिमम टेम्परेचर पे। This reaction can be visualised by clumping की process formation, it is known as agglutination process, इसे एग्लूटिनेशन कहेंगे।
नीचे वाली लाइन देखिए, in this reaction those antibody are binding. यहाँ पे आप लोग थोड़ा सा समझने की कोशिश कीजिएगा, in this reaction those antibody are binding, इस रिएक्शन में जो Antibody आकर जुड़ रही है उसे अपन क्या कहेंगे बेटा, एग्लूटिनिन। क्या कहेंगे अपन, एग्लूटिनिन Antibody कहेंगे। और जो antigen जुड़ रहा है ना उस antigen को कहेंगे एग्लूटिनोजन। देखो फिर से रिपीट कर देता हूं, एग्लू, ये नए वर्ड आए हैं एग्लूटिनिन और एग्लूटिनोजन। एग्लूटिनेशन प्रक्रिया में जो Antibody आती है जुड़ने के लिए वो होती है एग्लूटिनिन Antibody, और जिस antigen से आकर जुड़ती है वो होता है एग्लूटिनोजन antigen. क्लियर? देखो टाइप ऑफ एग्लूटिनेशन क्या होते हैं, एक होती है नंबर वन पे आती है एक्टिव, जिसे डायरेक्ट एग्लूटिनेशन कहते हैं। अब ये डायरेक्ट एग्लूटिनेशन का क्या मतलब होता है, it is the process in which directly antibody combines with antigen and form a clumping. Process वही हो रही है, कोई भी चेंज नहीं है, बनेगा क्लम्प ही, पर डायरेक्टली। डायरेक्टली का मतलब देखो जैसे कि अपन ने क्या करा, ये ब्लड लिया, ब्लड को सीधा सीधा Antibody में मिला दिया, मिलाया तो क्या हुआ, इसमें क्लम्पिंग आ गई, जो कि स्लाइड मेथड से अपन लगाते हैं। अपन आपको पता हो तो अपन आ, जो ब्लड टेस्ट करते हैं, ब्लड टेस्ट का जो एग्जाम्पल होता है वो होता है डायरेक्ट एग्लूटिनेशन, जिसे एक्टिव भी कहते हैं। नेक्स्ट आती है आपकी पैसिव, जिसे इनडायरेक्ट कहते हैं। अब इसे इनडायरेक्ट एग्लूटिनेशन क्यों कहा बेटा अपन ने, देखो it is the process in which antigen is coated. इसमें एक antigen को कोटेड करेंगे Antibody, जिसे लेटेक्स पार्टिकल्स कहते हैं। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। लेटेक्स पार्टिकल्स क्या होते हैं बेटा, लेटेक्स पार्टिकल्स का मतलब होता है, आज आप जो लैब में टेस्ट लगाते हो ना, विडाल टेस्ट लगाया आपने, और भी बहुत सारे टेस्ट लगाए, ये सब latex particle passive indirect agglutination का एग्जाम्पल है। कभी कंपटीशन एग्जाम में आए कि विडाल टेस्ट किसका एग्जाम्पल है, तो पैसिव एग्लूटिनेशन का एग्जाम्पल है, ठीक है। क्रिया में कर क्या रहे, एक antigen को लिया मैंने, उस antigen को कोटेड का मतलब होता है जोड़ना, किसके साथ, लेटेक्स पार्टिकल, एक पार्टिकल के साथ जोड़ देंगे, मतलब directly antigen, sorry directly antigen antibody के साथ नहीं जुड़ेगा इसमें। इसमें पहले antigen को मैं जोड़ूंगा लेटेक्स पार्टिकल से, फिर इस मिक्सचर को डाल के मैं Antibody के साथ जुड़वाऊंगा। देखिए डायग्राम में समझने की कोशिश कीजिए आप, यहाँ पे ये मेरा लेटेक्स पार्टिकल है, ठीक है, कैरियर मॉलिक्यूल, ये कैरियर मतलब लेने वाला, लेटेक्स पार्टिकल है, लेटेक्स पार्टिकल को सोल्यूबल antigen से मिक्स किया तो क्या बन गया, ऐसी बन गया। अब इसमें मैंने ऊपर से ये वाई शेप की Antibody डाली, तो मेरा antigen डायरेक्टली Antibody से नहीं जुड़ा है बेटा, पहले ये antigen कैरियर मॉलिक्यूल जिसे मैं कहूँगा लेटेक्स पार्टिकल से जुड़ा है, उसके बाद जुड़ा है, इसीलिए मैं इसको इनडायरेक्ट या पैसिव कहूँगा। आइए नेक्स्ट पे देखते हैं।
Reverse passive agglutination. Reverse passive में क्या है, कुछ नहीं है। पहले मैंने antigen को कोटेड किया था, अब मैं लेटेक्स पार्टिकल से पहले Antibody जोड़ दूंगा और बाहर से antigen डाल के रिएक्शन करवा दूंगा। देख लीजिए, it is the process in which antigen antibody is coated with latex particles. After this combined with corresponding antigen, this process is known as reverse passive agglutination. देखो ये मेरी पे, पहले पैसिव थी, इसमें मैंने antigen कोटेड किया था और Antibody को बाहर से डाल के जोड़ा था। इसमें मैं क्या करूंगा, इसमें मैं Antibody को जोड़ दूंगा, बाहर से antigen. देखो antigen और Antibody Reaction हमको लैब में करवाने के लिए क्या करेंगे, उसमें ऐसा कोई ज़रूरी नहीं होता है, या तो आप उसको लैब में लगाएंगे, या तो antigen से Antibody जोड़ के देख लो, या Antibody से antigen को जोड़ के देख लो, बात वही है। जो ताला और चाबी संधि जो अपन ने परिकल्पना पढ़ी थी, ताला और चाबी परिकल्पना एंजाइम पे बेस्ड है, वैसे ही कुछ ये सिस्टम होता है, ठीक है। I hope कि आपको ये चीज़ समझ में आई होगी। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको क्लियर करूंगा कि आपकी जो नेक्स्ट RIA ELISA क्या होती है, अलग अलग प्रोसेस आपको one by one separate video मिल जाएगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो, अगर आपको टॉपिक्स क्लियर हुए हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर दे, एंड कमेंट्स करके आप मुझे अगर कोई डाउट हो तो बता सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में मैं अपने नंबर डाल दूंगा, अगर आपको कोई problems related to study material अगर आपकी रिक्वायरमेंट लगती है तो आप मुझे वहाँ पर भी कॉन्टैक्ट कर सकते हो। Thanks for watching my.